Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज हम आ गए अपने नेक्स्ट मंथ की Current Affairs में। और जिस तरह मैं आपको daily current affairs कराता हूँ, सो आज मंथ स्टार्ट हो गया अप्रैल, तो आज मैं st अप्रैल 2024 की Current Affairs लेके आया हूँ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, जरूर देखिएगा। दो तीन क्वेश्चन तो डन आपके इसी लेक्चर से एग्जाम में जरूर आएंगे। मैं फिर से बता दूं, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मॉर्निंग हो चुकी है। I hope आप सब लोगों ने कल संडे एंजॉय किया होगा, मंडे की ओर वापस पढ़ाई स्टार्ट कर दी होगी। पर, पर प्लीज़ इस लेक्चर को बनाने में बहुत मेहनत लगती है, एटलीस्ट आप वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए स्टार्ट होने से पहले, क्योंकि आपको ये समझ में आएगा हम कितना अच्छा कंटेंट ला रहे हैं। इसलिए प्लीज़ वीडियो को स्टार्टिंग में ही लाइक कर दिया करिए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हम, अ, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को और देखते हैं क्या क्या एमसीक्यू st अप्रैल 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है। और एक बात मैं और डिक्लेयर कर दूं, कुछ लोग सोच रहे होंगे सर मार्च मंथ कंप्लीट हो गया है, सो कंप्लीट मार्च की Current Affairs कब आएगी, तो वो भी जल्दी आएगी। आपको टेलीग्राम में मैं उसका डिटेल्स जो है कब आने वाली है उसकी डिटेल आपको टेलीग्राम में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन क्या है, that is recently who is honoured with International Culture Award 2024। International Culture Award 2024 किसको दिया गया है? डायरेक्ट क्वेश्चन इस तरह का आपसे पूछा जाएगा और ऑप्शंस दिए रहेंगे। I think this is going to be a difficult options. शायद आपने ऑप्शन सुने होंगे किसी किसी के नाम, किसी के नाम नहीं भी सुने होंगे, कोई बात नहीं, याद रखिएगा ये फैक्चुअल क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा। ओके, क्योंकि अवार्ड्स याद करना मतलब जिसको मिला है वो आपको याद रखना पड़ेगा। सो अभी अगर आप एग्जाम दे रहे होंगे अगले सिक्स मंथ में तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसका करेक्ट आंसर है मीना जी, याद रखिएगा मीना, अ, चरांदा जी जो हैं, याद रखिएगा Meena, uh, Charanda got the award of what, that is International Culture Award 2024। और ये अवार्ड उनको उनकी एजुकेशन और एजुकेशन फील्ड और सोशल सर्विस के लिए दिया गया है, याद रखिएगा। तो she belongs to what, for her remarkable, पूछा है आपसे किस फील्ड के लिए दिया गया है, for remarkable, remarkable work in the field of education and social service. Okay, इसके लिए उनको ये अवार्ड दिया गया। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, you have to mark the answer. ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन नहीं है, बट स्टिल कहीं कहीं क्वेश्चन ऐसे टिपिकल आ जाते हैं, उनमें से one of the typical question है ये एग्जाम के लिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। इस क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विच आईआईटी, क्योंकि आईआईटी से क्वेश्चन बहुत देखे आते हैं, Current Affairs से पूछे आते हैं। Which IIT host sixth Shastra rapid FIDE, that is याद रखिएगा मैं इंटरनेशनल चेस फेडरेशन की बात कर रहा हूं, है ना, रेटेड चेस टूर्नामेंट 2024। तो कौन से आईआईटी में ये होस्ट किया गया ये इवेंट, आपको इससे चेस का टूर्नामेंट पता चल रहा है। स्पोर्ट्स से रिलेटेड भी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। ऑप्शंस आपके सामने किस आईआईटी ने होस्ट किया है। ओके, मैं आपको यहाँ पर, अ, दिखा देता हूँ, हिंट दे देता हूँ, आप देख सकते हैं ये पूरा, अ, उसका ब्रोशर है, ठीक है, और आईआईटी मद्रास जो है वो इसे होस्ट कर रहा है। तो correct answer that is option number B, IIT Madras. देख सकते हैं थर्टी से थर्टी फर्स्ट मार्च तक, याद रखिए International Chess Federation rated rapid chess tournament जो है वो आईआईटी मद्रास ने होस्ट किया। ओके, तो ये आपको याद रखना है किस आईआईटी ने होस्ट किया, क्योंकि आईआईटी से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत आते हैं एग्जाम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number third.
क्वेश्चन नंबर थर्ड भी थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। ओके, ये बिल्कुल रिसेंट अगर आप तीन या चार महीने में एग्जाम देंगे तो ये क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है। Recently who broke the record of Saina Nehwal? Okay, Saina Nehwal का रिकॉर्ड था for most week as world number one, nine week तक वो वर्ल्ड नंबर वन पे थी। ओके, उनका रिकॉर्ड, वो इंडियन बैडमिंटन प्लेयर है, आपको भी पता होगा साइना नेहवाल, उनका रिकॉर्ड अभी तोड़ दिया है। और रिकॉर्ड जिसने भी तोड़ा, मैं बता दूं, दस वीक तक वो लोग टॉप पे रहे। ओके, साइना नेहवाल नाइन वीक्स तक थी, उनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है। किसने तोड़ा है, ठीक है, और इनका ग्रुप है, याद रखिएगा डबल्स में लोग खेलते हैं, उनको हरा पाना बहुत डिफिकल्ट होता है। याद रखिएगा मैं इनका नाम बहुत बार बोला है, दैट इज सात्विक और चिराग। ओके, तो correct answer A and B, that is option number D, A and B. Okay, PV Sindhu मत मार्क कर दीजिएगा, क्योंकि हो सकता है पीवी सिंधु मार्क कर दें ऑप्शन देख के। याद रखिए इन्होंने टेन वीक से ये टॉप वन पर है, याद रखिए मैंने यहाँ मेंशन भी कर रखा है। चिराग और सात्विक जो है, याद रखिए वर्ल्ड नंबर वन है मेंस डबल पेयर में फॉर लास्ट टेन वीक्स, और इन्होंने साइना नेहवाल का जो है वो रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ओके, चलिए, और बैडमिंटन के स्पोर्ट्स के प्लेयर हैं ये लोग, है ना। अब अगर बैडमिंटन की बात करें तो एक ऑर्गेनाइजेशन जरूर दिमाग में आती होगी, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन। ओके, या तो आपसे पूछा जाएगा वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन जो है, ठीक है, इस नाम से पूछ सकते हैं, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, क्योंकि बैडमिंटन की बात कर रहा हूं मैं, पीवी सिंधु का ही मैंने कुछ देर पहले नाम लिया, साइना नेहवाल का लिया, सात्विक का लिया, चिराग का लिया, बड़े फेमस पर्सनैलिटी बैडमिंटन के। ओके, तो इस बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन या वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है ये आपको मैं बता दूं, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कुआलालंपुर मलेशिया में इसका हेडक्वार्टर है। ओके, तो कुआलालंपुर मलेशिया कैपिटल है, वहां इसका हेडक्वार्टर, आपसे हेडक्वार्टर पूछा सकता है अलग से एग्जाम में। ओके, तो वो भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which organisation has launched a new network for corona viruses. Okay, जिसका नाम रखा गया है कोविनेट। ओके, सर्विलियंस वगैरह के लिए अभी एक नया कोविनेट करके लॉन्च किया है। किस ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है for the network of corona virus? Okay, तो आ, किसने लॉन्च किया था? अब देखिए अगर ऑप्शंस मैं यहाँ पर दूं तो it becomes very easy to identify the correct answer. Okay, क्योंकि ऑप्शंस आप देखेंगे world bank, W H O, W T O, तो आप समझ जाएंगे हेल्थ से रिलेटेड है, तो डब्ल्यू एच ओ ने ही रिलीज किया होगा। Yes, the correct answer is World Health Organization. Okay, यहाँ पर आप डिटेल भी देख सकते हैं, मैंने मेंशन कर रखा है कि World Health Organization recently introduce किया एक नया initiative that is corona virus network, जिसका नाम क्या रखा गया, कोविनेट। आप सोच सकते हैं कोविनेट पूछ लें अभी रिसेंटली न्यूज में ये है क्या, तो याद रखिए किस लिए रखा गया है, ग्लोबल सर्विलियंस करने के लिए, response capabilities against corona virus को एनहांस करने के लिए ये चीज लॉन्च की गई है। ओके, तो ये बेसिक आपको याद रखना है। और डब्ल्यू एच ओ की बात किया, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, तो एटलीस्ट बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, याद रखना। फॉर्म हुआ था W H O seventh April 1948 में। Of course it is it is a UN specialised body, तो याद रखिए यूनाइटेड नेशन इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, क्योंकि यूएन की ही बॉडी है, and that is World Health Organization. और डायरेक्टर जनरल याद रखिए टेड्रोस जो हैं वो एट प्रेजेंट डायरेक्टर जनरल है डब्ल्यू एच ओ के। तो डब्ल्यू एच ओ के एटलीस्ट इतने पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number fifth.
रिसेंटली, ये भी इंपॉर्टेंट है, recently which space company has successfully test fired the Kalam 250, okay, at the propulsion test bed of test bed of the ISRO, okay. किसने इसको अभी कलाम 250 को लॉन्च किया है, ओके, और जो सक्सेसफुल भी रहा, ओके। और ये मैं आपको बता दूं किस सक्सेस, किस कंपनी ने इसको लॉन्च किया है। और यहां से एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज चालू होती है, विक्रम एन वन। विक्रम वन बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहले इसका आंसर आपको बताता हूं। इसको अभी सक्सेसफुली स्काईरूट एरोस्पेस, याद रखिएगा important private organisation Skyroot Aerospace, मैं आपको बता दूं इन्होंने अभी सक्सेसफुली क्या टेस्ट किया है, विक्रम वन की टेस्टिंग चल रही है, उसी का स्टेज टू था जिसका नाम था कलाम 250, ठीक है, ये आपको याद रखना है, है ना। और विक्रम वन जो है ये इंडिया का पहला किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन द्वारा, ये विक्रम एस वन है क्या पहले बता दूं, स्पेस लॉन्चिंग व्हीकल है, ओके। और ये जब सक्सेसफुली, अभी तो इसके एक एक करके टेस्ट, स्टेज टू टेस्टिंग हुई जिसका कलाम 250 नाम था, जब ये विक्रम वन लॉन्च होगा तो यार कि इंडिया का फर्स्ट कोई प्राइवेटली लॉन्च, क्या फर्स्ट स्पेस लॉन्च मतलब ऑर्बिटल स्पेस लॉन्च व्हीकल बन जाएगा, याद रखिएगा इंडिया का first privately orbital space launch vehicle बन जाएगा क्या, विक्रम वन। आपने विक्रम एस सुना होगा बहुत पहले, एक, एक प्राइवेट रॉकेट जो लॉन्च किया गया था वो भी न्यूज में था, बट ये लॉन्चिंग व्हीकल बनाया जा रहा है विक्रम वन, इसी की टेस्टिंग चल रही है, इसी का स्टेज टू की टेस्टिंग थी, that is कलाम 250। तो यार कि इसको कौन डेवलप कर रहा है, स्काईरूट एरोस्पेस, ओके। तो ये भी न्यूज में भी आ जाएगा, आप देखिएगा कुछ दिनों में, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, recently which country e commerce, किसी कंट्री का e commerce become the world third largest e commerce platform, world का third largest e commerce platform बन गया किस कंट्री का, उस कम, उस, उस कंट्री का आपको ई कॉमर्स का वो पता भी होना चाहिए कौन सा बना है वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट। ऑप्शन दिया Japan, Singapore, China, India, okay. तो चाइना नहीं है इसका करेक्ट आंसर। थर्ड लार्जेस्ट जो बना है वो है इंडिया का। अब आप सोचोगे ऐसा कौन सा इंडिया का ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जो वर्ल्ड का, अ, थर्ड लार्जेस्ट बन गया, तो आप यहाँ देख सकते हैं नाम मैंने लिख रखा है, that is government e market place, short form है GeM, G E M, government e market place है, याद रखिएगा मैंने लिख भी रखा है government e market place portal जो है वर्ल्ड का third largest e commerce platform बन गया है, है ना। और आप, अ, for public procurement, for public procurement के लिए थर्ड वर्ल्ड लार्जेस्ट बन गया है। रैंक वन टू पे आप देख सकते हैं, पहला कोरिया का है, ठीक है, और दूसरा सिंगापुर का जी ई बिज है, ओके। तो दो हो गए, कोरिया और सिंगापुर, और थर्ड जो है वो इंडिया का है, और इसका नाम क्या है, that is government e market portal. तो ये आपको याद रखना है, पब्लिक प्रोक्योरमेंट के लिए वर्ल्ड का third largest e commerce platform जो है वो इंडिया का है, ओके। उसका नाम भी मैंने आपको बता दिया, जेम के नाम से आप याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, this is one of the interesting question. आपने भी न्यूज में सुना होगा कि 23 पाकिस्तानी नेशनल्स को हमारी इंडियन नेवी ने बचा लिया, आपने न्यूज में सुना होगा। तो देखिए ये क्वेश्चन आपने सुना है, बट मैं आपको एक बड़ा क्वेश्चन के थ्रू आपके सामने लेके आया हूं, क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्वेश्चन क्या है, अंडर विच ऑपरेशन, ऑपरेशन का नाम क्या था, इंडियन नेवी ने रेस्क्यू किया है ईरानियन फिशिंग, फिशिंग वेसल, याद रखिएगा ईरानियन फिशिंग वेसल था वो, जिसका नाम था अल कंबर, याद रखिएगा। तो यही पूछ सकते हैं कौन सी फिशिंग व्हीकल था, तो याद रखिएगा A L K A M B A R, ये फिशिंग व्हीकल था। ओके, और जिसमें क्रू नेशनल्स जो थे वो याद रखिएगा सारे पाकिस्तानी थे, 23 क्रू, इसमें 23 क्रू मेंबर्स थे, ऑल वर पाकिस्तानीज। ओके, और इनको बचा लिया इंडियन नेवी ने। तो किस ऑपरेशन के अंदर हमने इसको बचाया? वो ऑपरेशन इंद्रावती, ये सब न्यूज़ में आपने सुना होगा, बट ये ऑपरेशन जो हमने वहां पर लॉन्च किया that is operation संकल्प, याद रखिएगा। आप यहाँ फोटो भी देख सकते हैं, ऑपरेशन संकल्प, इंडियन नेवी ने अपना वो दिखाया कि किस तरह और उनको पायरेट्स ने अटैक कर दिया था। ओके, तो याद रखिएगा इंडियन नेवी ने 29 मार्च को रेस्क्यू किया है ईरानियन फिशिंग वेसल, मैंने बताया इस पर 23 पाकिस्तानी नेशनल्स थे, ओके, अंडर ऑपरेशन संकल्प, जहां पर उन्होंने आर्म्ड पायरेट से उनको बचाया है। ओके, तो this a great thing, India की अचीवमेंट है ये, तो आपको याद रखना ऑपरेशन संकल्प, ये आपसे पूछा जा सकता है, इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। ओके, और ये कहां पर हुआ बता दूं, गल्फ ऑफ एडन, अगर आपने मेरी ज्योग्राफी के Lectures देखे होंगे तो गल्फ ऑफ एडन के पास ये एक्टिविटी हुई थी। ओके, चलिए next, in which state the Indian Air Force is going to conduct country's largest air military exercise, इसका नाम है गगन शक्ति 2024। मैं बता दूं गगन शक्ति 2024 जो होने वाली लास्ट टाइम 2018 में हुई थी, 5 सालों बाद वापस हो रही है, याद रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट हो जाती है ये एक्सरसाइज। ओके, और अब कहाँ हो रही है ये मैंने पूछा है, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, बता दूं पोखरन में हो रही है, और पोखरन सुनते ही I think बहुत लोग आंसर बता देंगे, yes that is answer is B Rajasthan. और ये एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज होने वाली है, याद रखिए ये एक्सरसाइज को एक दिन नहीं चलेगी, ये एक्सरसाइज 1 अप्रैल से चालू होगी और 10 डेज तक, ठीक है। याद रखिए this exercise will work Gagan Shakti 2024, याद रखिए 1 अप्रैल से स्टार्ट हो रही है, 1 अप्रैल 2024 से स्टार्ट हो रही है और it's a 10 day exercise, this is also important, it's a 10 day exercise. और मैंने बताया लास्ट टाइम 2018 में हुई थी, तो 5 सालों बाद हो रही है, तो that is very very important. Okay, चलिए नेक्स्ट, और 1 अप्रैल से एक्सरसाइज स्टार्ट हो रही है, कहां पर? राजस्थान पोखरण में। Okay, next, recently which state has lifted gender restriction for boys to learn Mohiniyattam? याद रखिएगा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, हिंदू के न्यूज़पेपर में डायरेक्टली कवर किया गया, अगर आप हिंदू के न्यूज़पेपर आपने पढ़ा होगा तो कवर किया गया है। ओके, मोहिनीअट्टम आपको पता होगा कहाँ का डांस है, पहले पता होना चाहिए। और यहां पर अब क्या कर दिया गया, जेंडर रिस्ट्रिक्शन हटा लिए गए, मतलब बॉयज भी इस डांस को सीख सकते हैं। ओके, तो किस स्टेट के किया होगा, तो अगर आपको ये पता है Mohiniyattam it's one of the classical dance, तो किस स्टेट का है, तो आप आंसर बता देंगे yes the correct answer is option number A Kerala. तो केरल ने याद रखिएगा इस डांस के जो रिस्ट्रिक्शंस थे उनको हटा लिया, मतलब इस डांस में जो बॉयज पार्टिसिपेट नहीं कर पाते थे, जेंडर रिस्ट्रिक्शंस थे, उनको हटा लिया गया है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में केरला है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए एट प्रेजेंट कितने क्लासिकल डांसेस हैं, हमारे क्लासिकल डांसेस कौन-कौन से हैं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, एक मैंने आपको बता दिया है मोहिनीअट्टम, बाकी क्लासिकल डांसेस कौन-कौन से हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। ओके, चलिए नेक्स्ट, और मोहिनीअट्टम की अगर बात करें तो यहाँ पर लव और डिवोशन की फील होती है to God, usually Lord Vishnu ji होते हैं या तो incarnation of Lord Krishna ji होते हैं as a lead character. Okay, so ये डांस के बारे में आप और भी पढ़ सकते हैं मेरे आर्ट एंड कल्चर में, बट अभी बेसिक आपको इतना याद रखना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number tenth, who has written the book codependent. याद रखिए ये बुक मैं क्यों पूछ रहा हूं, क्योंकि recently this book has been shortlisted for women's prize, ये अभी शॉर्टलिस्ट हुई है। याद रखिए कोडिपेंडेंट, तो ये बुक किसने लिखी है, डायरेक्टली बुक से क्वेश्चन आते हैं, तो किसने लिखी है, ऑप्शंस आपके सामने, मैं आपको बताया उनका नाम है मधुमिता मुर्गियन, आप यहाँ पर बुक भी देख सकते हैं, ये है, ठीक है। याद रखिए मधुमिता मुर्गियन, ये उनकी इमेज है, तो ये आपको याद रखना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन भी है ये, that is Food and Agriculture Organization held the closing ceremony of International Year of Millets. आपको पता होगा 2023 was a International Year of Millets. Okay, तो उसकी क्लोजिंग सेरेमनी हो गई है, जो 29 मार्च को क्लोजिंग सेरेमनी हुई, तो कहाँ पे इसकी क्लोजिंग सेरेमनी रखी गई है, ठीक है। एफएओ ने इसकी क्लोजिंग सेरेमनी की, और आप लोग ऑप्शन देख रहे होंगे और बहुत लोग देखते ही बोलेंगे सर न्यू दिल्ली में हुई होगी, क्योंकि इंडिया में ऑप्शन दिया हुआ है। New Delhi is not the answer, याद रखिएगा। ऑप्शंस आपके सामने, करेक्ट आंसर डी रोम है, याद रखिएगा। मैं आपको यहाँ पर दिखा दूं, रोम में हुई है, ठीक है। तो यूनाइटेड क्लोजिंग सेरेमनी हो गई है इसकी, याद रखिए इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स 2023 में था, और एफएओ ने इसकी क्लोजिंग सेरेमनी की है। एफओ की, एफएओ की मैं बात करूं तो उसका हेडक्वार्टर भी रोम इटली में ही है, याद रखिएगा। तो वहीं क्लोजिंग सेरेमनी हुई है, ये आप ट्रिक याद कर सकते हो, ठीक है। और एफएओ फॉर्म कब हुआ था, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, याद रखिएगा 1945 में। India was one of the founding member of Food and Agriculture Organization, और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यूएन का ही, याद रखिएगा, स्पेशलाइज एजेंसी है, तो ये भी आपको याद रखना है, is specialised agency of United Nation. Okay, और वर्ल्ड फूड डे हम कब बनाते हैं ये भी मैं आपको बताता हूँ, सिक्सटीन अक्टूबर को सेलिब्रेट करते हैं। ये सब कुछ मैं बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज जो बता रहा हूँ आपको। 1945 में फॉर्म होता है, सिक्सटीन अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे बनाते हैं। हेडक्वार्टर इसका रोम इटली में है, तभी रोम इटली में क्लोजिंग सेरेमनी हुई है। याद रखिए India one of the founding member रहा है और ये स्पेशलाइज एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की। ओके, तो आपने देखा होगा मैंने बहुत सारी चीजें बता दी बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज में, इसमें आपको चीजें याद हो जाए। ओके, तो ये थी आज की current affairs. आपने देखा होगा मैंने सारी चीजें एक सिंगल लेक्चर में कवर कर देता हूँ, जिस दिन ज्यादा क्वेश्चन होते हैं उसे ज्यादा बताता हूँ, जिससे कम क्वेश्चन न्यूज में होते हैं तो कम चीजें बताता हूँ, बट जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही बताता हूँ। सो I hope अगर आपने यहाँ तक लेक्चर देखा होगा, अब तो वीडियो लाइक कर ही दीजिए, अगर नहीं किया है तो बड़ी मेहनत लगती है ऐसे क्वेश्चन, ऐसे बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज बताना आपको, और इसकी आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करना। ओके, याद रखिए अगर आपको ऐसे इनिशिएटिव्स पसंद आ रहे हैं जहां पर हम टू द पॉइंट डिस्कस करते हैं विदाउट वेस्टिंग योर टाइम, और विद इन 15-20 मिनट्स आप एक दिन की current affairs पढ़ लेते हैं, तो if you want to donate to us, याद रखिएगा इसमें हमारा चैनल जल्दी ग्रो करे तो आप हमें डोनेट कर सकते हैं। ये हमारा क्यूआर कोड है, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। If you want to donate आप डोनेट कर सकते हैं। अ, याद रखिएगा एक वॉलंटरली होता है, if you are not capable कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, उससे भी हमें हेल्प होती है। ओके, याद रखिएगा आपने current affairs तो कर ली, but what about the subjects. अब आप सोचोगे सर क्या current affairs की आपकी कोई बुक आती है क्या? बिल्कुल आती है, याद रखिएगा पूरी कंप्लीट पिछले एक साल से लेके अभी तक की सारी current affairs एक सिंगल बुकलेट में आपको मिल जाएगी। याद रखिएगा हैंड रिटन के थ्रू हमने इसको पूरा कवर किया हुआ है, आप इन current affairs की बुकलेट को ऑर्डर करा सकते हैं, याद रखिएगा। और अगर ऑर्डर कराने में आपको टाइम लग रहा है तो आप सॉफ्ट कॉपी में ही बाय कर सकते हैं।
इवन सिर्फ current affairs नहीं, टोटल 14 बुकलेट्स रहती हैं हमारी, याद रखिएगा। चाहे आप इकोनॉमिक्स की बाय करना चाहते हो टोटली अपडेटेड, याद रखिएगा हैंड रिटन, चाहे आप साइंस की बाय करना चाहते हो, मॉडर्न हिस्ट्री की बाय करना चाहते हो, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर हैंड रिटन जो बुकलेट्स हैं वो सारी अवेलेबल हो जाएंगी। याद रखिए आप चाहे तो सॉफ्ट कॉपी में बाय कर सकते हैं और फिर इसको डाउनलोड करके आप प्रिंट आउट भी करा सकते हैं, ठीक है। वरना आप चाहें तो हमसे कोरियर भी करा सकते हैं, आपके घर में सारी बुकलेट्स आपको मिल जाएंगी। ओके, सो ये नोट्स आपको मिल जाएंगे तो एग्जाम आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं सर कि क्लासेस भी मिलेंगी क्या नोट्स के साथ सब्जेक्ट्स की, General Studies की, तो बिल्कुल मिलेगी। उसके लिए Application में आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पर सारी क्लासेस आपको एक साथ एनरोल मिल जाएंगी। ओके, याद रखिएगा यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो pre mains, answer writing, strategies, test series बहुत कुछ इंपॉर्टेंट होता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। कंप्लीट कोर्स रहता है हमारा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मेरा व्हाट्सएप नंबर भी नीचे शो हो रहा है, याद रखिएगा। आप उस व्हाट्सएप नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, you will get all the details regarding our classes, regarding our notes, और आप किस तरह बाय कर सकते हो वो सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। याद रखिएगा अगर आप कंट्रीब्यूट करते हैं और आप नोट्स बाय करते हैं तो आपके लिए बहुत आसान हो जाता है क्लासेस के साथ नोट्स मिलना, मतलब एग्जाम को ईजिली क्रैक करना। बिना नोट्स के थोड़ी डिफिकल्टी आती है, बट नोट्स आपको जल्दी हेल्प करेगा एग्जाम को क्वालिफाई करने में। ओके, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें। हम ऐसे daily current affairs बनाते रहेंगे। अप्रैल मंथ स्टार्ट हो गया, मैंने फिर से बोला आपको मार्च की current affairs मैं बहुत जल्द प्रोवाइड कर दूंगा आपको। प्लस आपके अंदर जो क्वेरी है regarding 6 month current affairs या 3 मंथ current affairs, जैन फेब मार्च जो भी 3 मंथ हुए हैं उसका कंबाइंड current affairs वो भी प्रोवाइड करूंगा। बट उसके लिए करना क्या है, इस वीडियो को लाइक करना है और इस वीडियो को शेयर करना है। आप ऐसे ही लाइक और शेयर करते रहिए, ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए और हम ऐसे ही लेक्चर्स आपके लिए बनाते रहेंगे। इसका याद रखिए पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। याद रखिएगा आप वीडियो को शेयर करेंगे तो ही हम आपको इसकी पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करेंगे। तो please share our video in return of this lecture. Okay, so thank you everyone. जय हिंद, जय भारत।